आपको दिखाता हूं में यहाना से कैसा है यह लकडी का भी इक बृज है यहाँ पे नीचे में तो यह देखिए根stuction आता हू द के सुछकर हूजभ और वह लकडी का बृजुका है उक चो बृज में आनकल जाएगा क्या चारो तरफ जंगल ही जंगल है यहां पर वह तरफ में जाने के लिए यह लोग लकडी का ब्रीज के इस्तमाल करते थे इस बार यह वाला ब्रीज बनने के लिए चालू है लेकिन कब तक होगा पता नहीं यह देखो दोस्तों यहां सी पूरा स्टीफ डारेक नदी तक वह सब्सक्राइबस हैं तो अब कर दोगा दिए निकलेंगे चलो भी सिवानिक निकलते हैं हम लोग कुछिग यह यहां से बोलेगे करते हैं कि यहां पर तरफ करने के लिए दूसरा कोई उपाही नहीं होता है जाने के लिए बीच में नदी भी बहुत बड़ा है तो आने-जाने में तखलिफ होता था तो वह टाइम में लख्री के काफी सारे ब्रीज बना दिये होंगे यहां पर एक्चुल में जो हवाई तक जाने वाला ब्रीज था वह भी पहले लखडी का ही हुआ करता था समान भी वहां से वही ब्रीज से पहुंचाया जाता था लेकिन अभी वह वायर सस्पेंशन ब्रीज बांद रहा है तो यह देखिए ब्रीज की फिटिंग कुछ इस पत्थर बड चेक करके जाना है कि लास्ट टाइम हम लोग एक ब्रीज पर गए थे तो वह मेरी मेरा पेर फसके नीचे चला गया था वह लगडी का ब्रीज में से यहां पर देख सकते है पानी बहुत ज्यादा है मुझे ही डर लग रहा है वहां तक अंदर तक जाने के लिए तो प्रीज प्रीज भी हिल रहा है पूरा लगडी भी पूरी पूरी नाजुक सी लगडी लगाई हुए हुए देखिए लगडी ओंके ये लाइकन साह चुपे है और मैं शेफ नहीं समझ रहा हूँ दर जाने के लिए तो मुझे भी डर लाग रहा है तो मैं उदर वो तरब में नहीं यहां से चूट करके यहां से निकल जाओंगा तो यह ब्रीज वाला अभी तो हम लोग क्रॉस नहीं करेंगे लेकिन दूसरा अगर अच्छा वाला ब्रीज मिलता है तो वह क्रॉस कर लूँगा मैं यह व्लोग यही के लिए खतम यहीं के ब्रीज में से टेड़ा भी है तो पानी का फ्लोग भी ज्यादा है पानी भी बहुत उपर दगे आज के लिए इतना ही दोस्तों फटी पड़ी है यहां पे टाथा बाई-बाई-बाई-शी यू इन नेक्स लोग चली अभी मैं निकल रहा हूं वापस रिटन तो अभी हम लोग ऐसे घूमते रहेंगे यह गा जड़ान काफी स्टीफ है यहां पे पहाड ले उपर तो तो फिर भी जा रहा हूं तकान मेंसे हो रही है लिखना अच्छा भी लग रहा है ने जगों पर विजिट करने के लिए तो चलिए निकलता हूं मैं अभी